अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। आज हम बना रहे हैं bhindi_Gosht, जिसके लिए मैंने लिया है गोश्त तकरीबन एक पाव, यानी कि 250 ग्राम्स, क्योंकि ज़्यादा कोई नहीं खाता मेरे घर में इसलिए। और ये है टू मीडियम साइज़ अनियंस, इनको आपने रफली चॉप करना है, फाइनली चॉप नहीं करना। यहाँ है two tablespoon of ginger garlic paste. अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं ड्राई इंग्रेडिएंट्स। ये है वन टीस्पून ज़ीरा, salt as per taste, half tablespoon red chilli powder, half tablespoon धनिया पाउडर, और इसके साथ में हल्दी है जो कि है हाफ़ टी स्पून। आपके मसाले अगर तेज़ हों तो आप अपनी मर्ज़ी से भी इसको ऐड कर सकते हैं। मेरे मसाले जिस तरह से हैं, मैं नेशनल के मसाले यूज़ करती हूँ और समटाइम्स शान के, तो वो ज़रा थोड़े तेज़ ही होते हैं, तो मैं उनकी क्वांटिटी के मुताबिक ऐड कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने इसमें सारे मसाले ऐड कर दिए थे। इसमें मैंने सवा ग्लास पानी डाल दिया था और साथ में हाफ़ कप ऑयल ऐड कर दिया था। ऑयल आपको इस पॉइंट में ऐड करना है। सब्ज़ी गोश्त मेरे घर में इस तरह से बनाया जाता है, लाइक मैं भून कर नहीं बनाती हूँ, मैं इस तरह से सारी चीज़ें उसमें ऐड करके वेट लगाती हूँ। जब गोश्त गल जाता है तो फिर उसमें टमाटर का जो पेस्ट होता है वो ऐड कर देती हूँ और उसके बाद में सब्ज़ी ऐड कर देती हूँ। तो वो मैंने वेट लगा दिया था, पंद्रह मिनट का मैंने वेट लगाया था। यहाँ पे मेरा गोश्त बिल्कुल गल चुका हुआ है। आप अपने गोश्त का एंड कुकर का हिसाब देखें, जिस हिसाब से आपके घर में गोश्त गलाया जाता है आप उसी तरह ही गलाएँ इसको। और यहाँ पर ये बिल्कुल गल गया था। थोड़ा सा आपको अनियन खड़ी नज़र आ रही होगी। इसमें मैंने टमाटो पेस्ट ऐड कर दिया था। थ्री मीडियम साइज़ का टमाटोज़ लिए थे एंड उसका पेस्ट बना लिया था। सब्ज़ी के अंदर शोरबे वाले सालन में स्पेशली पेस्ट ही चलता है, because chunks बुरे लगते हैं टमाटो के। ये मैं इसको अच्छी तरीके से भून लूँगी और फिर मैं आपको भून के दिखाती हूँ। हमारा मसाला ऑलमोस्ट बिल्कुल तैयार है। यहाँ पर इसकी थोड़ी सी और भुनाई करने के बाद हम इसके अंदर ऐड कर देंगे bhindi और फिर उसको भी थोड़ा सा भून लेंगे। कभी भी आप कोई भी सब्ज़ी ऐड करें या कुछ मतलब इसमें ऐड करें तो उसे थोड़ी सी देर के लिए गोश्त के साथ पहले हल्का सा भून लें। और यहाँ देखें हमारा गोश्त बिल्कुल रेडी था। यहाँ पे मसाला छोड़ चुका था। इस पॉइंट पे हमने इसमें bhindi ऐड की है। आपके घर में bhindi अगर ज़्यादा बड़े साइज़ की खाई जाती है तो आप वैसी ऐड करें, मेरे घर में ऐसी खाई जाती है। एंड सेकंड ये कि बहुत ज़्यादा लूज़ नहीं होता, मतलब जो मेरी ये ये जो मेरा सालन है ये इतना ज़्यादा लूज़ नहीं होता, ये थोड़ा सा आप कह लीजिए कि इसमें पानी कम होता है। तो इस तरह से खाया जाता है हमारे घर में। कुछ लोगों के घर में थोड़ा ज़्यादा सालन होता है, ज़्यादा शोरबा होता है, बट हमारे घर में इस तरह से खाया जाता है। तो मैं इस तरह से बना रही हूँ। आपके घर में जिस तरह बनाया जाता है आप उस तरह बनाएं। अब हम इसमें पानी ऐड कर देंगे और उसके बाद में फिर इसको वेट आ, वेट नहीं लगाएंगे हम। मैं bhindi को कभी भी वेट नहीं लगाती हूँ, मैं हमेशा bhindi को वैसे ही मतलब स्लो हीट पे गलने के लिए रख देती हूँ। और यहाँ मेरी bhindi बिल्कुल तैयार थी। लास्ट पे जब ये रेडी हो गई थी तो थोड़ा सा मुझे सॉल्ट कम लग रहा था, मैंने सॉल्ट ऐड किया था एंड इसमें थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर ऐड किया था जो कि मेरे अपने घर का था।
और ये बहुत मज़े की लग रही थी। मतलब मैंने वैसे ही टेस्ट किया था। आज दोपहर ही बनाई है मैंने ये। और गरम मसाला भी इसमें थोड़ा सा ऐड करें, थोड़ी अच्छी फ्रेगरेंस हो जाएगी। यहाँ हमारा सालन बिल्कुल तैयार है। Thank you so very much for watching. Take care all of you. अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। एंड मेरी वीडियोस को इसी तरह से लाइक करते रहिएगा, अपना प्यार देते रहिएगा। And don't forget to subscribe. <laughs> फिर मिलती हूँ आपसे एक और नई वीडियो के साथ। टिल then take care, अल्लाह हाफिज़।